नमस्कार दर्शकों, मैं हूं Aishwarya Kapoor और आप देख रहे हैं मेरे साथ Poochta Hai Bharat. शुरुआत ऐश्वर्या के Agenda से। ऐश्वर्या के Agenda में दर्शकों, bjp कह रही है, जी हां, एक तरफ bjp है और एक तरफ कांग्रेस है। bjp का चेहरा तो नरेंद्र मोदी है, तो शर्मा जी को ज्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए मोदी जी को लाने में, लेकिन कांग्रेस में किसका चेहरा लगाएं, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी या मल्लिकार्जुन खड़गे? ये खुद कांग्रेस पार्टी नहीं समझ पा रही है तो हमारे शर्मा जी कैसे समझेंगे, लेकिन लगा दीजिए शर्मा जी। एक तरफ bjp है और एक तरफ कांग्रेस, और bjp कहती है कि कांग्रेस का मेनिफेसटो मुस्लिम लीग का मेनिफेसटो है, और यह बात अब कोई ऐसी आई गई नहीं हो गई, क्योंकि कांग्रेस इस बात पर, दर्शकों और ध्यान से सुनिएगा, इलेक्शन कमीशन चली गई है। इलेक्शन कमीशन वो बॉडी है जो कि चुनावों को लेके जब से चुनाव अनाउंस होते हैं और जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता, हर एक सरकारी अफसर देश में उसके अधीन हो जाता है। हर डीएम, हर कमिश्नर, हर एसएसपी पूरे देश का अल्टीमेटली किसको करता है रिपोर्ट? Chief election commissioner. इतनी ताकतवर होती है ये संस्था, और इसलिए कई बार कहा भी गया है कि इलेक्शन कमीशन के ऊपर जिसकी सरकार होती है उसका दबदबा होता है, और ये बात हमेशा विपक्ष कहता है। लेकिन विपक्ष गया है इलेक्शन कमीशन ये कहते हुए कि नरेंद्र मोदी जो रोज बोल रहे हैं, जगत प्रकाश नड्डा जो स्पेशल मीडिया के सामने आके ये बोल रहे हैं कि भाई ये कांग्रेस का नहीं, ये मुस्लिम लीग का, ये कांग्रेस का नहीं, ये मुस्लिम लीग का मेनिफेसटो है, जिसको राहुल गांधी एक स्पेशल वीडियो में जब वापस आ रहे होते हैं तेलंगाना से दिल्ली पहुंचते हैं, अपनी गाड़ी में बैठते हैं और एक वीडियो बनाते हैं और बोलते हैं it's very dynamic, ये क्रांतिकारी है मेनिफेसटो कांग्रेस के हिसाब से, bjp के हिसाब से मुस्लिम लीग है। तो अगेन किसी की बात पर नहीं भरोसा करते हैं, फैक्ट्स पे चलते हैं, क्योंकि जब अब से कुछ ही देर में सुधांशु त्रिवेदी और आम आदमी पार्टी, सुधांशु त्रिवेदी और कांग्रेस, सुधांशु त्रिवेदी और समाजवादी पार्टी के भाटी जी जब बहस करेंगे तो वो तो शुरू करेंगे एक से पहुंचेंगे 11, लेकिन हम तो फैक्ट्स की बात कर लें कम से कम। bjp कहती है कि ये मुस्लिम लीग का इसलिए है क्योंकि 1936 में जो मुस्लिम लीग का चार्टर था उसने कहा था protect Sharia personal laws of Muslim. ये किसने कहा था? 1936 के मुस्लिम लीग के चार्टर ने। कांग्रेस ने क्या कहा है 2024 के अपने मेनिफेसटो में कि will ensure minorities have personal laws. एक पॉइंट पे रहते हैं। पहला पॉइंट है मुस्लिम लीग ने कहा था protect Sharia personal laws. Congress कह रही है will ensure minorities have personal laws. BJP कह रही है शब्दों को सिर्फ तोड़ा मरोड़ा गया है साहब, है वही। कांग्रेस कह रही है नहीं, ये आप तोड़ मरोड़ रहे हैं, हमें कुछ नहीं कहा है, हमने तो अपने मैनिफेस्टो में कहीं मुस्लिम शब्द का इस्तेमाल ही नहीं करा है। ये तो हो गया पॉइंट नंबर 1। अब पॉइंट नंबर 2, इसका भी ग्राफिक चलना चाहिए था जो कि मेरी टीम ने नहीं बनाया होगा। Will fight against majoritarianism, माफी चाहता हूं, ये कहा था 1936 के मुस्लिम लीग चार्टर में। कांग्रेस ने 2024 में क्या कहा है? Majoritarianism has taken over, majoritarianism has taken over. ये कह रही है कांग्रेस 2024 में। 36 में मुस्लिम लीग के चार्टर ने कहा था will fight against majoritarianism, यानी जो मेजॉरिटी है उसके खिलाफ लड़ेंगे। कांग्रेस कह रही है हमने तो कहीं इस्तेमाल नहीं करा। bjp फिर कह रही है कि कान सीधा नहीं घुमा के पकड़ रहे हो, डिसाइड आपको करना है कौन सही कौन गलत। पॉइंट नंबर 3 है will fight for scholarships for Muslims. ये किसने कहा था 1936 में मुस्लिम लीग के चार्टर ने कि will fight for scholarships for Muslims. Congress 2024 में क्या कह रही है? Will restore the Maulana Azad scholarships. Is it the same thing? क्या ये सेम बात है? bjp कह रही है हां, सिर्फ उसमें शब्दों की थोड़ा बहुत बदलाव किया गया है। कांग्रेस कह रही है नहीं, बिल्कुल नहीं, और इसीलिए कांग्रेस अब इलेक्शन कमीशन चली गई। आप समझिए, कांग्रेस का इलेक्शन कमीशन जाना, bjp कह रही है कांग्रेस का डेस्परेशन, bjp कह रही है हम तो सिर्फ फैक्ट्स रख रहे हैं, डिसाइड किसको करना है दर्शकों आपको। इसलिए जब अभी bjp के सांसद और प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी आए, वो जब अपनी बात रखें, आम आदमी पार्टी के नेता अपनी बात रखें, समाजवादी पार्टी के अपने, कांग्रेस के अपने, तो निर्णय आपको लेना है कौन सही कौन गलत। और जब बात समाजवादी पार्टी की हुई तो जरा वो चला दीजिए कि अखिलेश यादव पहुंचे मुख्तार अंसारी के घर। जी हां, मुख्तार अंसारी जिनका कि निधन जेल में हुआ और कहा गया कि उस पर भी जुडिशियल इंक्वायरी चल रही है। bjp कह रही है मुख्तार अंसारी के ऊपर मरणोपरांत भी 8 केस चल रहे हैं, 8 केसेस चल रहे हैं। और पूर्व डीजीपी उत्तर प्रदेश के एक नहीं कई कह रहे हैं 6 तो पुलिस वालों को मारने का केस है मुख्तार अंसारी पे, 6 पुलिस वाले मिनिमम। ऐसे व्यक्ति के घर वो अखिलेश यादव जाते हैं कि जब वो मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने उसी मुख्तार अंसारी को और उनके परिवार को समाजवादी पार्टी से टिकट नहीं देने दिया था, और इसी बात पे तो लड़ाई हो गई थी अखिलेश यादव और शिवपाल यादव की। अखिलेश यादव और शिवपाल यादव दो धड़े में बट गए थे, किसको लेके? मुख्तार अंसारी और उनके परिवार को लेके, अतीक अहमद और उनके परिवार को लेके, कि शिवपाल कहते थे कि टिकट देना है, ये कहते थे नहीं देना है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में डीपी यादव को लेके, निर्भय गुजर को लेके, उनके परिवारों को लेके।
अखिलेश यादव अड़ गए थे। तो ये मैं कह रहा हूं, ये ऐसा विपक्ष है। वहां उत्तर प्रदेश में बाबा ने ऐसा मॉडल खड़ा कर दिया है और उनको समर्थन है केंद्र से मोदी का, तो मोदी और बाबा एक तरफ है, दूसरी तरफ है अखिलेश, और अखिलेश को किसका समर्थन है? मुख्तार अंसारी के परिवार का, अतीक अहमद के परिवार का। ऐसे में जब बाबा के हाथ में है बुलडोजर और पीछे है नरेंद्र मोदी का सपोर्ट या आशीर्वाद, जिसे राजनीतिक तौर पे बोलेंगे क्योंकि सीनियरिटी को ध्यान में रखते हुए, तो फिर कौन सही कौन गलत ये आप निर्णय लीजिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश अभी भी सबसे महत्वपूर्ण राज्य है। जस्ट टॉकिंग अबाउट नंबर्स, 80 सीटें हैं, तो bjp को अगर 400 पार करना है, 370 पार करना है, तो 80 में से 75 प्लस लानी है, और वो 75 प्लस लाने में बाबा का बुलडोजर और नरेंद्र मोदी का सपोर्ट बाबा को कितना कामयाब होगा ये देखना पड़ेगा। और इसी डेस्परेशन में तो कहीं अखिलेश यादव उसी मुख्तार अंसारी के घर नहीं चले गए जिनको और जिनके परिवार वालों को अखिलेश यादव ने टिकट देने से मना कर दिया था जब वो मुख्यमंत्री थे, और उसी को लेकर उनके अपने परिवार में, अपनी पार्टी में दो फाड़ हो गए थे। तो नरेंद्र मोदी का वो जलवा है, वो डेस्परेशन है, ग्राफिक्स चेंज शर्मा, कि भाई नरेंद्र मोदी ने 2024 में ऐसा सीन बना दिया है कि जो जो नहीं करता था वो वो करने पे मजबूर हो रहा है। अखिलेश यादव इन माफियाओं से दूर रहने के लिए अपनी इमेज बदलना चाह रहे थे, अल्टीमेटली ढाक के तीन पात पहुंचे कहां? मुख्तार अंसारी के घर। आम आदमी पार्टी करप्शन की बात प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, दोबारा कहा कि करप्ट लोगों को तो जेल जाना पड़ेगा। आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में, आज उनके पीए विभव कुमार से पूछताछ चल रही है और एक और विधायक से पूछताछ चल रही है। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट पूछताछ कर रही है। के कविता अभी भी गिरफ्त में है। कहा जा रहा है कि के कविता और अरविंद केजरीवाल को आमने सामने लाया जाएगा और उसके बाद निर्णय होगा। भ्रष्टाचार एक बहुत बड़ा मुद्दा है। तुष्टिकरण की बात मैंने अभी आपसे की, और ये घोटालों की तो बात क्या कहूं, लेकिन मेरे पास वो डिटेल है जो मेरी टीम मुझे आज देना भूल गई है असल में, कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने, दर्शकों, ईडी ने, ये जरा मेरे पास है और